हेलो डियर फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप लोग का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज के इस video में देखने वाले हैं कक्षा दसवीं भौतिक का chapter 4, जिसका नाम क्या है, विद्युत धारा। नाम क्या चाहिए, विद्युत धारा का हम लोग अति लघु उत्तरीय प्रश्न इस video में हम लोग देखने वाले हैं। तो बहुत ही अच्छे से देखेंगे, डिटेल से देखेंगे, एक ही video में पूरा अति लघु उत्तरीय प्रश्न करेंगे, जितना क्वेश्चन है सभी करेंगे। तो अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, और video को लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए जल्दी इस video को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए आप लोगों को देखिए पहला क्वेश्चन देखिए दिख रहा है यहाँ पे। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है कि विभव और विभवांतर के एसआई मात्रक लिखे। तो विभव और विभवांतर दोनों एक ही चीज़, अलग अलग चीज़ होता है, लेकिन दोनों का जो मात्रक होता है वो क्या होता है, दोनों का सेम होता है, वोल्ट होता है। तो याद रखिएगा विभव और विभवांतर का ऐसा मात्रक क्या होता है, वोल्ट। कि इससे देखिए अभी जितना भी अति लघु उत्तरीय प्रश्न हम अभी देखेंगे ना, इससे कम से कम तीन से चार ऑब्जेक्टिव, तीन से चार ऑब्जेक्टिव प्लस रहता है, और दो नंबर में तो कम से कम तीन चार क्वेश्चन दो नंबर में बन जाएगा। यानी अभी जितना अति लघु उत्तरीय प्रश्न हम देखेंगे तो बिहार बोर्ड में इससे क्वेश्चन कम से कम नंबर बोलते हैं, नंबर कितने नंबर के आ जाएगा, तो कम से कम आठ से दस नंबर का आ जाएगा बिहार बोर्ड में इससे सिर्फ, ठीक ना। अभी जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न हम लोग देखेंगे। अब दूसरा क्वेश्चन देखिए कि विद्युत परिपथ किसे कहते हैं। तो देखिए यहाँ पे विद्युत परिपथ नहीं, यहाँ पे कर लीजिएगा विद्युत धारा। विद्युत धारा किसे कहते हैं, तो इसका देखिए उत्तर हो जाएगा कि जिस पथ से धारा प्रवाहित होती है उस पथ को क्या कहते हैं हम लोग, विद्युत धारा कहते हैं। एकदम सिंपल परिभाषा है, परिभाषा में कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए अब तीसरा नंबर क्वेश्चन देखिए। तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या है कि विद्युत धारा की प्रबलता की परिभाषा दे। विद्युत धारा की प्रबलता होता क्या है, इसका उत्तर देखते हैं हम लोग। उत्तर है इसका कि किसी चालक के किसी अनुप्रस्थ काट को पार करने वाले विद्युत परिपथ की प्रबलता उस अनुप्रस्थ काट से होकर प्रति इकाई समय में प्रवाहित आवेश को ही क्या कहते हैं हम लोग, जिस आवेश का जो परिमाण होता है उसी को हम क्या कहते हैं, विद्युत धारा की प्रबलता कहते हैं। यह है प्रबलता, ठीक है। अब चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौथा नंबर क्वेश्चन क्या है कि विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है। तो विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है। विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है, एम्पियर। ये देखिए हो जाएगा चौथा का उत्तर। चलिए पांचवा देखिए क्या है कि इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है। तो ये तो आप लोग जानते होंगे कि इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है, एक दशमलव छः गुना दस पावर माइनस उन्नीस कूलम होता है। देखिए इस, इस तरह से लिख लीजिए, एक दशमलव छः गुने दस पर पावर माइनस उन्नीस कूलम। ये इस तरह से देखिए यहाँ पे लिखा हुआ, पावर में नहीं जा रहा था तो वहाँ पे उस तरह से लिख दिए। इस तरह से लिख लीजिएगा, एक दशमलव छः गुना दस पावर माइनस उन्नीस कूलम। भाई बिहार बोर्ड में हर एक बार पूछता है, इसको याद रखिएगा आप लोग। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला छठा नंबर क्वेश्चन देखिए है। छठा नंबर क्वेश्चन है विद्युत धारा की मात्रा की परिभाषा देते हैं। विद्युत धारा की मात्रा की परिभाषा क्या है, तो इसका देखिए उत्तर हो जाएगा कि किसी विद्युत तार में एक सेकेंड में एक कूलम आवेश के प्रवाह की दर को क्या कहते हैं हम लोग, एक एम्पियर कहते हैं। एक एम्पियर। विद्युत धारा का ऐसा मात्रक जानते हैं कि एम्पियर होता है। क्या होता है, एम्पियर होता है।
चलिए अब सातवां नंबर क्वेश्चन देखिए। सातवां नंबर क्वेश्चन क्या है कि क्या विभव धनात्मक, ऋणात्मक एवं शून्य हो सकता है? तो यस, विभव जो है धनात्मक भी हो जा सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है और शून्य भी हो सकता है, ये तीनों हो सकता है, याद रखिएगा आप लोग। चलिए आठवां नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है कि एमीटर को किसी विद्युत परिपथ में समांतर में जोड़ा जाता है या श्रेणिक में। तो जो आमीटर जो होता है, आमीटर को जोड़ा जाता है श्रेणी क्रम में, और जो वोल्ट मीटर होता है उसको समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। तो ये दोनों से क्वेश्चन बहुत अच्छा से बनता है ऑब्जेक्टिव में, तो इसको याद रखिएगा कि आमीटर जो होता है उसको श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, एक और आएगा वोल्ट मीटर, उसको हम लोग समांतर क्रम में जोड़ते हैं। चलिए अब अगला नंबर आठवां नंबर क्वेश्चन देखिए है। आठवां नंबर क्वेश्चन क्या है कि आमीटर तथा वोल्ट मीटर में किसका प्रतिरोध अधिक होता है? तो वोल्ट मीटर का अधिक होता है, किसका होता है? वोल्ट मीटर का। चलिए दसवां नंबर क्वेश्चन देखिए कि एम्पियर, वोल्ट एवं ओम नामक मात्रकों में कोई एक अन्य दो का गुणज इनमें से कौन है? तो दोनों का गुणज कौन होता है? देखिए वोल्ट होता है। देखिए जैसे देखिए यहाँ पे देखिए ये एम्पियर और क्या हो गया यहाँ पे हो गया ये देखिए प्रतिरोध, एम्पियर और प्रतिरोध का गुना कौन, गुना का कौन है? तो ये देखिए ये है वोल्ट ना, तो यहाँ पर हो जाएगा इसका वोल्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या है कि उस युक्ति का नाम लिखिए जो किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर बनाए रखने में सहायता करती है। तो क्या करता है? सेल, सेल जो है वो विभवांतर को बनाए रखता है, सेल हो जाएगा बैटरी यानी। चलिए अब बारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन क्या है कि यह कहने का क्या तात्पर्य है कि दो बिंदुओं के बीच विभवांतर एक वोल्ट है। तो इसका देखिए उत्तर हो जाएगा कि एक वोल्ट किसी विद्युत परिपथ में दो बिंदुओं के बीच एक कूलम आवेश के द्वारा एक जूल कार्य किया जाता है उसे ही एक वोल्ट कहते हैं। यानी कि ये बिंदु है, ये बिंदु है, ये बिंदु ए और ये बिंदु बी, यानी कि यहाँ, यहाँ पे कोई आवेश है क्यू, यहाँ से, यहाँ से मतलब ले जाने में, यहाँ तक क्यू को लाने में जो कार्य किया जाता है उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, एक वोल्ट कहते हैं। उसे ही क्या कहते हैं, एक वोल्ट कहते हैं, ठीक ना। चलिए अब तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए। तेरह नंबर क्वेश्चन क्या है कि किसी विद्युत परिपथ में दो बिंदुओं के बीच विभवांतर मापने के लिए वोल्ट मीटर को किस प्रकार संयोजित किया जाता है। तो देखिए यहाँ पे क्या फिर से देखिए यहाँ पे है कि किसी विद्युत परिपथ में दो बिंदुओं के बीच विभवांतर मापने के लिए वोल्ट मीटर को किस प्रकार संयोजित किया जाता है। तो वोल्ट मीटर को हम पहले ना बताएं कि वोल्ट मीटर को किस प्रकार संयोजित करते हैं, तो समांतर क्रम में, और जो आमीटर होता है उसको श्रेणी क्रम में। तो यहाँ पे ये दोनों याद रखिएगा। चलिए अब चौदह नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि विद्युत धारा प्रतिरोध एवं विभवांतर के बीच क्या संबंध है। तो भी बराबर होता है I R, V इसे ही ओम का नियम भी कहते हैं, भी बराबर I R हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब अगला नंबर देखते हैं, क्वेश्चन है पंद्रह नंबर क्वेश्चन, प्रतिरोध का मात्रक है ओम, ये तो जानते होंगे आप लोग, प्रतिरोध का ऐसा मात्रक हो जाएगा ओम। चलिए अब सोलह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, ओम के नियम में किसका ताप अचर रहता है। तो चालक के प्रतिरोध का जो ताप जो होता है उसका अचर, अचर मतलब होता है कांस्टेंट यानी स्थिर रहता है।
चलिए अब सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिए। सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या है कि ओम के नियम का गणितीय रूप रूप क्या है? तो ओम का नियम का गणितीय रूप है भी बराबर है I R. भी बराबर क्या है? I R. ये है गणितीय रूप, आप इसको लिख लीजिएगा उत्तर में। चलिए अब अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन है। अठारह नंबर क्वेश्चन क्या है कि विद्युत विभव से आप क्या समझते हैं? तो विद्युत विभव से क्या समझते हैं? देखिए इसका उत्तर हो जाएगा कि किसी एकांक धनावेश, यहाँ पे धनावेश कर लीजिएगा, धनावेश, थोड़ा सा टाइपिंग में मिस्टेक हो जाता है, धनावेश यानी ना पे सिर्फ पहिया कर दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हो जाएगा कि किसी एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य विद्युत विभव कहलाता है। जैसे देखिए ये है, देखिए अनंत, ये क्या है अनंत, और यहाँ पे कोई है विद्युत क्षेत्र है यहाँ पे, ठीक ना। अब यहाँ से कोई आवेश को, यहाँ से मान चलिए कोई प्लस पॉजिटिव आवेश को ला रहे अनंत से, तो यहाँ तक लाने में जो कार्य किया जा रहा है ना, उसी को क्या कहते हैं वो लोग, विद्युत विभव कहते हैं। चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि सरल सेल में धन ध्रुव का कार्य कौन करता है? तो तांबे का प्लेट करता है, यहाँ पे ये लिख लीजिएगा। चलिए बीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि प्रतिरोधकता का ऐसा मात्रक क्या होता है? तो ओम मीटर, ओम मीटर, इसको देखिए इस तरह से भी लिखा है ओम मीटर, इस तरह से। इस अगर क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में बनेगा बिहार बोर्ड में तो इसी तरह से लिखा हुआ रहेगा ओम मीटर, हिंदी में नहीं लिखा हुआ रहता है ओम मीटर। तो बीस क्वेश्चन हम लोग देख लिए इतना जल्दी, ठीक है ना। कितना टाइम लगा, सात मिनट में हम लोग बीस क्वेश्चन देख लिए। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, ठीक ना। चलिए अब आगे देखते हैं, इक्कीस नंबर देखते हैं। इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या है कि किसी चालक में धारा के प्रवाह से उष्मा में अंतरित ऊर्जा का व्यंजक लिखें। तो क्या होता है ये देखिए हो जाता है वोल्ट, क्या हो जाता है वोल्ट। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि विद्युत शक्ति किसे कहते हैं। तो इसका देखिए उत्तर हो जाएगा कि किसी विद्युत परिपथ में विद्युत ऊर्जा के व्यय की दर को उस परिपथ की विद्युत शक्ति कहते हैं, ठीक है। चलिए अब तेईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तेईस नंबर क्वेश्चन क्या है कि यदि किसी बल्ब का 220 वोल्ट 60 वाट लिखा हो तो इसका क्या अर्थ होता है। तो इसका देखिए उत्तर हो जाएगा कि बिजली के बल्ब पर 220 वोल्ट 60 वाट लिखा हो तो इसका अर्थ है कि यदि किसी मकान में विद्युत परिपथ में इसे लगा दिया जाए तो यह 220 वोल्ट के प्रतिवर्ती सॉरी 220 वोल्ट के विभवांतर पर 60 वाट शक्ति का उपयोग करेगा, ठीक है ना। 220 वोल्ट के विभवांतर पर कितना वाट का उपयोग करेगा ये, कितना शक्ति वाट का, तो ये 60 वाट का करेगा। चलिए अब अगला चौबीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौबीस नंबर क्वेश्चन क्या है कि किलो वाट घंटा क्या है। तो ये हो जाएगा, देखिए इसका उत्तर हो जाएगा विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक, ये भी बार बार पूछते रहता है, ठीक ना। तो विद्युत ऊर्जा का क्या हो जाएगा, व्यावसायिक मात्रक हो जाएगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि श्रेणी क्रम में जुड़े प्रतिरोधकों का समतुल्य प्रतिरोध प्रत्येक प्रतिरोध के प्रतिरोध के मान से कम होता है या अधिक, तो ये हो जाता है अधिक, यह हो जाता है अधिक, इसका हो जाएगा उत्तर अधिक हो जाएगा।
चलिए अब देखते हैं हम लोग छब्बीस नंबर क्वेश्चन है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन क्या है कि तीन विद्युत उपकरणों के नाम लिखे जिनमें विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव का उपयोग होता है। यानी कि तो देखिए छब्बीस का देखिए यहाँ पे उत्तर लिख लीजिएगा आप लोग। छब्बीस का तीन गो लिखने के लिए बोल रहा था उपकरण जिसमें विद्युत ऊष्मा का यूज होता है, जैसे आयरन हो गया, आयरन से ऊष्मा निकलता है, हीटर से ऊष्मा निकलता है, रूम हीटर से क्या ऊष्मा निकलता है। तो तीन गो लिखने के लिए बोल रहा था तो तीन हम लिख लिए। चलते हैं अब सत्ताईस नंबर क्वेश्चन में। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन क्या है, मात्रा के एम्पियर वोल्ट एवं वाट में कोई एक अन्य दोनों का गुणज है, इनमें से वह कौन है? तो कौन है? तो देखिए यहाँ पे देखिए यहाँ पे उत्तर हो जाएगा, देखिए सत्ताईस का उत्तर हो जाएगा, कौन हो जाएगा? वोल्ट हो जाएगा। कौन हो जाएगा? वोल्ट हो जाएगा, ठीक ना। डब्लू बराबर हो गया we volt, फिर इधर ओम, ओम देखिए यहाँ पे इस तरह से लिख लीजिएगा, जैसे मोबाइल में टाइपिंग के समय इस तरह से लिखा होने का ऑप्शन, मतलब देखिए इस तरह से ओम, देखिए आप लोग जान ही रहे होंगे कि इस तरह से होता है, तो यहाँ पे इस तरह से कर लीजिएगा, ठीक ना। तो कौन गुणज होता है? तो वोल्ट हो जाता है गुणज, ठीक है। चलिए आप देखते हैं अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बिजली के बल्ब का फिलामेंट टंगस्टन का क्यों बना होता है? तो इसका देखिए उत्तर हो जाएगा अट्ठाईस का। अट्ठाईस का देखिए उत्तर है कि टंगस्टन का फिलामेंट इसलिए बनाया जाता है कि इस, इसका गलनांक अधिक उच्च होता है, यानी लगभग चौंतीस सौ डिग्री सेल्सियस होता है, अतः इसकी प्रतिरोधकता बहुत कम होता है। इसका गलनांक जो है बहुत उच्च होता है। अगर हम लोग लोहा का बना दें तो इसको दो सौ डिग्री भी मिल जाएगा ना, तो क्या हो जाएगा, गल जाएगा। सोना का बना देंगे तो तुरंत ही गल जाएगा, चांदी का भी बना देंगे तो तुरंत गल जाएगा, इसलिए टंगस्टन का बनाया जाता है। देखते हैं ना जो पीला वाला जो बल्ब होता है उसमें टंगस्टन लगा हुआ रहता है, झिल्ली जैसा जो स्प्रिंग जैसा रहता है वो उसका होता है, देखिए उतना हीट रहता है फिर भी नहीं गलता है, लेकिन अगर लोहा का बना देते तो गल के गिर जाता है, इसलिए टंगस्टन का बनाया जाता है। चलिए अब आगे देखते हैं। अब आगे देखिए क्वेश्चन क्या, उनतीस नंबर क्वेश्चन क्या है कि विद्युत शक्ति का मात्रक क्या है? तो विद्युत शक्ति का मात्रक क्या है, देखिए उनतीस नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पे विद्युत शक्ति का ऐसा मात्रक हो जाएगा किलोवाट घंटा, किलोवाट क्या हो जाएगा, घंटा हो जाएगा। अब अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं, तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि विद्युत द्वारा, विद्युत धारा द्वारा प्राप्त प्रदत्त ऊर्जा की दर का निर्धारण कैसे किया जाता है? तो इसका देखिए उत्तर हो जाएगा विद्युत धारा द्वारा प्रदत्त ऊर्जा को किलोवाट घंटा के मात्रक में व्यक्त किया जाता है। इकतीस नंबर देखिए, प्रत्यावर्ती धारा किस उपकरण से प्राप्त होती है? तो प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती धारा जनित्र से, प्रत्यावर्ती जनित्र मतलब होता है डायनामो, प्रत्यावर्ती धारा जनित्र से होता है, ठीक है। चलते हैं अब आगे देखते हैं, आगे नंबर क्वेश्चन है अगला है इकतीस नंबर क्वेश्चन देखिए कि प्रत्यावर्ती धारा किस उपकरण से प्राप्त होती है? तो ये तो हम लोग देख लिए प्रत्यावर्ती धारा जनित्र से। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि विद्युत हीटर में तार की कुंडली किस धातु की बनी होती है? तो नाइक्रोम की बनी होती है। ये भी देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बिहार बोर्ड में बार बार पूछा जाता है कि जो विद्युत हीटर में जो नाइक्रोम की जो कुंडली होती है वो किसका बना होता है? तो नाइक्रोम की बनी होती है, ठीक ना, किसका बना होता है? नाइक्रोम की।
चलिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि विद्युत हीटर में विद्युत धारा के किस प्रभाव का, का उपयोग होता है। तो विद्युत हीटर में किसका उपयोग होता है, उष्मीय प्रभाव का ना, अरे उष्मा का है ना काम होता है। हीटर का हम लोग काम क्या है, उस पर खाना बनाते हैं, यानी कि गर्मी होगा तब ना, हीट देगा तब ना, तो किसका हम लोग उपयोग करते हैं, विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव का हम लोग वहाँ पे उपयोग करते हैं। चौंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए कि विद्युत धारा के किस प्रभाव से बिजली की घंटी कार्य करती है। तो इसका देखिए चौंतीस का देखिए उत्तर देखिए यहाँ पे है, चौंतीस का उत्तर हो जाएगा उष्मीय प्रभाव पे। चौंतीस का उत्तर क्या हो जाएगा, उष्मीय प्रभाव पे। चलिए अब पैंतीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि दिष्ट धारा के कुछ स्रोतों के नाम लिखे। दिष्ट धारा होता है जो कि बैटरी से चलता है, ठीक ना, जो कि बैटरी से चलता है, जो घर में सोलर से चलता है उसको दिष्ट धारा बोलते हैं। और प्रत्यावर्ती धारा बोलते हैं जो हम लोग के जो ऊपर में जो लाइन आता है ना सरकार के द्वारा, वो वाला बोलते हैं उसको प्रत्यावर्ती धारा। तो दिष्ट धारा हो गया बैटरी से। तो बैटरी से देखिए हम लोग दिष्ट धारा कैसे कैसे प्राप्त करते हैं, सेल यानी बैटरी से, और डायनामो से, जो शादी विवाह में जो जनरेटर होता है ना उसको बोलते हैं डायनामो, उसी को बोलते हैं हम लोग जनित्र बोलते हैं, ठीक ना। चलिए अब छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि विद्युत फ्यूज में उपयोग प्रयुक्त तार की क्या विशेषताएं होनी चाहिए। तो इसका है उत्तर कि उच्च प्रतिरोधकता एवं कम गलनांक। प्रतिरोधकता जो है क्या होना चाहिए, उच्च होना चाहिए, और प्रतिरोध उसका गलनांक जो है कम होना चाहिए, तभी ना। जैसे अगर मान के चलिए फ्यूज में जब हम लोग ट्रांसफार्मर ये सभी में फ्यूज लगाते हैं, अगर मान के चलिए उसका गलनांक जो है बहुत उच्च रहेगा तो शॉर्ट लड़ेगा तो वो गलेगा ही नहीं, और जब गलेगा ही नहीं तो पूरा गांव में आग लगा देगा। इसलिए उसका जो गलनांक है क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए, और प्रतिरोधकता उसका उच्च रहना चाहिए, ताकि जब भी शॉर्ट लगे तो करंट को ज़्यादा पास नहीं होने दे और तुरंत ही वो क्या हो जाएगा, गल जाए। सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए कि सिक्स वोल्ट की बैटरी से गुजरने वाले एक कूलम आवेश को कितनी ऊर्जा दी जाती है। तो, तो यहाँ पे यू बराबर हो जाएगा क्या, सी भी हो जाएगा, ठीक ना, ये फॉर्मूला है यू बराबर सी भी। तो यहाँ पे यू क्या है, ऊर्जा है, और सी क्या है, आवेश है। तो यहाँ पे हो जाएगा एक कूलम गुणे में हो जाएगा भी, भी कितना हो जाएगा यहाँ पे देखिए, भी है कितना दिया हुआ सिक्स, तो यहाँ पर हो जाएगा सिक्स, यानी कि वन सी हो जाएगा, यानी कि छः हो जाएगा, ठीक है, छः जूल। ऊर्जा का ऐसा मात्रक होता है जूल, तो यहाँ पे हो जाएगा जूल में, तो यानी कि छः जूल हो गया। अड़तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि 220 वोल्ट पर चालित एक लैंप 20 एम्पियर की धारा लेता है, लैंप का प्रतिरोध कितना है। तो पहले तो हम लोग प्रतिरोध बराबर फार्मूला लगाते थे, भी बराबर देखिए यहाँ पे होता है, पहले फार्मूला हम लोग देखते हैं, तो होता है भी बराबर होता है, सॉरी भी बराबर होता है I R, ठीक ना। हमसे प्रतिरोध पूछ रहा है तो आर बराबर हो जाएगा भी बटे आई हो जाएगा। अच्छा भी कितना दिया हुआ, तो भी दिया हुआ दो सौ बीस, दो सौ बीस हो गया, और बटे में बीस एम्पियर, एम्पियर यानी कि आई दिया हुआ, तो ये बीस दिया हुआ, तो ये जीरो से जीरो कट जाएगा, ग्यारह दूनी हो जाएगा बाईस, यानी कि यहाँ पे आ गया कितना ग्यारह, और प्रतिरोध का ऐसा मात्रा क्या होता है ओम, यानी कि ग्यारह ओम इसका आंसर आ जाएगा ये वाला। यहाँ से आप लोग यहाँ तक इसको कॉपी में लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब अगला नंबर क्वेश्चन है उनतीस उनचालीस नंबर क्वेश्चन है कि एक चालक का प्रतिरोध पाँच एम्पियर है, इसमें जीरो पॉइंट पाँच एम्पियर की धारा प्रवाहित करने पर उत्पन्न विभवांतर कितना होगा। तो यहाँ पे भी हो जाएगा भी बराबर I R, ठीक ना। तो यहाँ पे हमसे पूछ रहा है क्या विभवांतर कितना होगा, यानी भी हमसे पूछ रहा है, तो भी तो रहने दीजिए यहीं पे। आई कितना दिया हुआ जीरो पॉइंट पाँच, जीरो पॉइंट पाँच गुणे प्रतिरोध भी हमको दिया हुआ पाँच एम्पियर, इसको गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा पाँच पच्चीस पच्चीस, यानी कि टू पॉइंट फाइव वोल्ट हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव वोल्ट हो जाएगा, ठीक है। इसका देखिए उत्तर लिख लीजिएगा यहाँ पे। अब चलिए देखते हैं चालीस नंबर क्वेश्चन कि एक विद्युत बल्ब पर सौ वाट दो सौ बीस वोल्ट अंकित है, बल्ब से प्रवाहित विद्युत धारा का मान कितना होगा, यानी कि वो जो है कितना प्रवाहित करेगा विद्युत धारा। तो इसका तो फार्मूला देखिए होता है आई बराबर होता है पी बटे हो जाता है भी। पी यानी हो गया शक्ति, ठीक ना, यानी कि वाट हो गया डब्लू, और ये हो गया भी हो गया वोल्ट, यानी कि 220 वोल्ट जो दिया हुआ। तो वहाँ पे देखिए पी कितना दिया हुआ सौ दिया हुआ और भी दिया हुआ है दो सौ, तो इसको कट करेंगे तो कितना से कट जाएगा ये, ये कटेगा दो जीरो से दो जीरो कट गया। अच्छा यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे थोड़ा सा गलती कर दी ना, दो सौ नहीं दो सौ बीस वोल्ट है, सौ बटे में हो जाएगा दो सौ बीस हो जाएगा, तो एक जीरो से एक जीरो, पाँच दूनी दस, ग्यारह दूनी बाईस, यानी कि हो जाएगा पाँच बटे हो जाएगा ग्यारह, यहाँ पे हो जाएगा एम्पियर हो जाएगा, ठीक ना, पाँच बटे ग्यारह एम्पियर, ये हो जाएगा चालीस का उत्तर। यहाँ पे देखिए बना हुआ भी, यहाँ पे इसका उत्तर बना हुआ भी, ये आप लोग कॉपी में लिख लीजिएगा। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है कि 220 वोल्ट मेंस से जोड़ने पर एक आर्क लैंप 20 एम्पियर की धारा लेता है, आर्क लैंप का प्रतिरोध कितना होगा? तो यहाँ पे देखिए हो जाएगा आर बराबर भी बटा आई फार्मूला लगा के, फिर भी कितना दिया हुआ दो सौ बीस, तो दो सौ बीस वहाँ पे लिख दिए, और एम्पियर कितना दिया बीस, तो यहाँ पे लिख दिए बीस। अब यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, कट करेंगे, ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा और दो से बाईस कटेगा तो ग्यारह मरते यानी हो गया ग्यारह एम्पियर इसका उत्तर। चलिए तो पूरा क्वेश्चन हो गया खत्म। तो विद्युत धारा का अति लघुत्तरीय करवा दिए। अब इसके बाद आएगा कौन, इसका लघुत्तरीय प्रश्न। तो लघुत्तरीय प्रश्न के लिए आपको अगर चाहिए लघुत्तरीय प्रश्न तो इस video को पहले आप अपना सपोर्ट दिखाइए, कम से कम तो अच्छा खासा इस पर व्यूज बढ़ाइए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिएगा, ठीक ना। और किस topic पे आपको चाहिए ये भी बताइएगा कि हाँ सर मैथ में किस topic पे चाहिए या हिंदी में किस topic पे चाहिए, क्या क्या क्वेश्चन करवाएं, ये आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और video को लाइक भी कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।